माइसेल्फ लभीना बानू, सीनियर लेक्चरार, होडी इंटिरे डेकोरेशन कोड नमबर आईडी 207, यूनिट 2.11, कोड नमबर आईडी 208, यूनिट 1, वुडन बेसिक जॉइंट लकडी की कोई सरंजना बनाने के लिए लकडी के दो अव्यवों को जोडना पड़ता है, जिसे जॉइंट कहते हैं, कुछ महतपूंट जॉइंट के चित्रवकार ये इस प्रकार है क्रोस हॉलविंग जॉइंट इस जोड में लकडी के दो टुकडों को 90 डिग्री पर इस तरह जोडा जाता है, कि वे बने हुए अव्यव की शकल क्रोस तरह की हो जाती है प्रतेक लकडी के टुकडे के मध्ये लंबाई पर ये जोड बनाया जाता है, दो टुकडों की आधी-ाधी मोटाई काट कर दोनों टुकडों की क्रोस रूप में तथा 90 डिग्री पर रखकर जोड दिया जाता है कॉमन डॉविटेल जॉइंट या डॉविटेल हॉल्विंग जॉइंट इस चोड का निर्मान दो लकडी के दो टुकडों में से टी बनाने के लिए किया जाता है एक लकडी के टुकडे में से आधी मोटाई टेड़ी करके काटी जाती है कि यह पहले लकडी के टुकडे में बनी जगा में चड़ाओ रूप में फिट हो जाए यह दराज बनाने के काम आता है इसे लकड़ी की अलमारी वा कैबिनेट वा बड़ी बड़ी पेटिया वा दिवान बॉक्स आधी में काम आता है मोर्टाइस एंटेनन जोईंट यह फ्रेमों के कोने पर बनाया जाता है उर्ध्वाधर अव्यव अनुप्रस्खन के मध्ये एक तिहाई जोड़ बाकी के आधी मोटाई के दोनों तरफ से दो टुकड़े आरी से काट दिये जाते हैं इसे उर्ध्वाधर होरिजंटल अव्यव में से मध्ये तिहाई काट कर निकाल दी जाती है अब वो होरिजंटल अव्यव की मध्ये तिहाई खाली जगा में उर्ध्वाधर अव्यव की चूल या टैनन फिट कर दी जाती है हाउसिंग जोइन या डेडो जोइन या बट जोइन टी शकल में दोनों अव्यव जुड़ जाती है एक लकड़ी के टुकड़े में पूरी चोड़ाई में नोच बना दी जाती है जबकि दूसरे टुकड़े के सीरो पर टैनन बना दी जाती है टैनन द्वारा टुकड़ों को नोच में फिट कर दिया जाता है और जोड़ बना दिया जाता है ये सभी जोइन डोर विंडो की फ्रेम और फरनिचर बनाने में काम आते हैं